हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे डायबिटीज़ कंट्रोल में रखने के लिए कुछ खास टिप्स की। जी हाँ, आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो दोपहर में आप क्या खाएं और क्या करें ताकि ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहे, दिन में बढ़े नहीं। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि डायबिटीज़ एक बेहद गंभीर समस्या है और इसका इलाज एलोपैथी में तो है नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं आप इसे अपने खान-पान से और डेली रूटीन में परिवर्तन ला करके कंट्रोल में रख सकते हैं। तो इसीलिए आज हम आपके लिए लाए हैं कुछ खास टिप्स जिन्हें आप दोपहर में अगर अपनाएंगे तो निश्चित रूप से दिन में आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा और आपको डायबिटीज़ में लाभ प्राप्त होगा। तो इसमें ध्यान दीजिए कि दोपहर के समय आपको करना क्या है। तो सबसे पहला काम करना है कि लंच आप किसी भी परिस्थिति में एक बजे से डेढ़ बजे तक जरूर कर लें, क्योंकि अगर आप लंच लेट करेंगे तो आपके अनहेल्दी खाने की संभावना बढ़ जाती है। फिर आप ध्यान दें कि लंच में आप दाल, हरी सब्जी, एक कटोरी दही जरूर खाएं और साथ में दो रोटियां मल्टीग्रेन आटे की जरूर खाइए। अगर मल्टीग्रेन आटा आपको पसंद नहीं है तो ज्वार, बाजरा या फिर जौ की रोटी भी खाई जा सकती है। फिर एक काम और कीजिए कि अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो एक अंडा दोपहर में रोजाना खाइए, ये भी एक अच्छा आइडिया है। अंडा खा रहे हैं अगर आप तो दही ना खाएं, इस बात का ध्यान रखें। एक बात और समझिए कि अगर आप दोपहर के समय सोते हैं तो ये आपके लिए ठीक नहीं है। आप 10 से 15 मिनट की नींद ले सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा ना सोएं, ये आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, इससे ब्लड शुगर लेवल बढ़ता है। फिर एक और बात ध्यान रखें कि नाश्ते और लंच के बीच में और लंच और डिनर के बीच में कोई ना कोई फल जरूर खा लें। अमरूद, नाशपाती या फिर सेब खाया जा सकता है, या फिर आप एक कटोरी ओट्स भी खा सकते हैं अगर आपको भूख लग रही है तो। तो आप समझिए कि अगर आप खान-पान से संबंधित इन नियमों का दोपहर में पालन करेंगे तो निश्चित रूप से आगे का दिन जो है आपका वो ब्लड शुगर बढ़े बिना बीतेगा, आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें। Thank you very much.